कि नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से गौ़र्मन्न गुरू 2.0 यूटूब क्लास में और आज हम इस सेशन देखने वाले इस्राइल और फिलिस्तीन की जो वर्तमान में इस्तिति है उसके बारे में हम वर्तमान में बात करेंगे और वर्तमान में बात ये करेंगे उससे पहले हम बात करेंगे इस्राइल और फिलिस्तीन का इतिहास के बारे में इतिहास के बारे में बात करना जरूरी है तब ही जाके आगे हमारी ची तो तब से ये कहानी सामने आई थी और इस पे जो है हम आगे चर्चा करने वाले हैं तो इतिहास को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इतिहास के बिना वर्तमान को नहीं जान सकते हैं हम बात करें ये देखो ये जो ज़ंडा है आपका ये है आपके फिलिस्तीन का इस तरफ वाला है इसराइल का तो इन दोनों के इतिहास को जानना बहुत जरूरी है तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहले हम बात करने कि जो भी बच्चे चैनल पर नए है तो चैनल को प्लीस स वाला उसको जरूर दवा दिजीगा ताकि आपके पार नोटिफिकेशन आजाए तो चलिए आगे चलते हैं बहुत ही आसान लेंग्वेज में आपको समझाने वाला हूँ तो देखो ये हैं हिटलर ये महाशेकों है हिटलर आपने सबने देखा होगा ये हैं हिटलर ये हैं जर्मनी के उस ताइम के नेत्रत करता इनके बारे में एक चीज कहा जाती है ये थे बहुत बड़े तानाशा तानाशा कैसे थे कि मतलब अपनी ताकत के आगे किसी की भी ताकत को बिल्कुल कुछ भी नहीं समझते थे ठीक है इन्होंने जो कर दिया वो कर दिया और जो नही किया वो फिर ये करते भी नहीं थे मतलब कुल मेला के बात है कि अपनी मर्जी के मालिक पर किस देश पे कब हमला करना है ये इनके दिमाग में था और किसी के दिमाग में भी नहीं था तो ये जर्मनी जब 1949 में 1945 तक जब धित्यव विशुद में भाग लेता है ठीक है भाग जहां जहां यहुदी रहते थे ना यहुदी यहुदी क्या है यहुदी एक है जो धरम है इसके जो लोग थे जहां पर भी रहते थे दित्यव विशुद के दोरान तो हिटलर ने इनको मारना शुरू किया यहुदियों के ओपर हमले किये हमले किये इने मारना शुरू किया बेगर कर दिया है न वो तो यहूदी जो लोग हैं बदलब भागने लगे इधर उद्धर शरण के लिए है न तो क्या हुआ कि लगबख साट लाग यहूदियों का अत्याचार किये हिटलर राव में हिटलर ने साट लाग लोगों पे अत्याचार किये उस टाइम सोचो उननी हमारा एक देश होना चीए तो देश के लिए क्या होना चीए देश के लिए सुख से पहले तो क्या होना चीए जमीन होनी सीए तो जमीन कहां पर मिलेगी तो जमीन कहां मिलेगी उसके लिए देखो क्या हुआ यह देखो यह नक्षा अब इसमें हम नक्षे में देखो यह हम भारद के हम west में चलते हैं तो यह है सइडियारब, एमान यमन यह है इराग वाला छेतर यह इरान है यह था उस समय जित्य विशुद के दोरान जो तर्की था उस पर्थम विशुद के दोरान जब यहां पर था ओटोमन सामराज्य का शासन था तो तर्की के अंदर तो तर्की के अंदर ओटोमन सामराज्य का शासन था और यह जो जगे है यह वाली हम बात करें यह वाली जो जगे है इस जगे इस जगे में क्या है कि, यह है यो इन्टर करना है तो आपको इस जगे से जाना ही पड़ेगा? ऊस तớiम क्या होता था? यह इस्राइल जादा ममनला प्लिस्तीन जो है बहुत जाता है, important हो जाती थी भोगोलेक देश्टीजें, तो साओधी अरब क्या है कि फिलिस्थिन पर कबजा करना चाता था, है ना, और तर्की के पास था, तर्की मतला ओटोमन सामराजी के पास था फिलिस्थिन, उस टाइम की बात बता रहो मैं आपको, और आपके इराग भी चा अपर उस्मानी सल्तनत परश्श्ची मत्र में आनोतलिया इस्तापित करें एक तुर्द राज्ये था, तो हम बात करते हैं आगे, आगे क्या हुआ दितविशुद में बिडिटेन, बिडिटेन जो है आपका जो, दितविशुद में भाग लेता है, दितविशुद में करना तो ब्रिटेन क्या कहता है कि हम आपको फिलिस्तिन दे देंगे है ना हम आपको फिलिस्तिन दिला देंगे बस हमारी एक शर्त है शर्त क्या है कि आप देते हैं भाग लो हमारा साथ दो उसके बाद फ्रांस को क्या कहता है कि आप जो है हमारा साथ दो और हम आपको फिलिस को भी यह कहता है कि हम आपको फ्लिस्तिन दे देंगे और फिर आगे चलते हैं तो यह हम बात करें कि यहुदी जो इदर-उदर भटक रहेते हैं हितलर के अत्य casually कि rejecting आपको देदेंगे मतला फिलिस्तिन आपको देदेंगे रशिया को भी यही बात की, रशिया मतलब उस ताम हुआ कहता है, तो सोवियत संग, तो सोवियत संग को भी यही बात कही है, कि हम आपको जो फिलिस्तिन दे देंगे, और यहूदियों को भी यहाँ पर कह दिया, कि हम आपको फिलिस्तिन दे देंगे, लास्ट में जब देते ह विश्यूद खतम होता है तो जो फिलिस्तिन वाला छेतर है किसको दिया जाता है? वो दिया जाता है आपके यहूदियों को ठीक है? यहूदियों को जब दिया जाता है तो यहूदी यहाँ पर आकर बस गए ठीक है? अब बस गए अब देखो क्या होता है बसने के बाद क्या होता है कि यहाँ पर हम बात कहें यह एक मस्जिद है यह क्या है एक वहाँ पे फिलिस्तीन में जेरुसलम के पास यह एक मस्जिद है मस्जिद का नाम है अलक्सा मस्जिद कौन सी मस्जिद? अलक्सा मस्जिद अलक्सा मस्जित जो की आपके फिलिस्तीन वाचियों की मतलब फिलिस्तीन मुस्लिम थे और यहूदी कौन थे आपके यहूदी थे आपके इसराइली तो पहले तो फिलिस्तीन में यहापे मस्जित थी उस मस्जित का नाम था अलक्सा मस्जित उसके बाद हम आगे बात करते हैं कि अलग सा मज़ित के बाद यहाँ पर क्या था अब यहूदियों का भी पवित्रिस्थान हो गया था ठीक है यहूदियों का भी पवित्रिस्थान था और सीने गाड इसे कहा जाता था उसके बाद हम बात करें तो आगे चलके हम बात करते है कि यहाई जेरुसलम जो जगे है वहाँ पर एक जो है वले हम है जिसमें आपके इसामसी मतलब क्रिस्चिन इसाई इसाई धरम ये हो गया आपके इसाई धरम ये हो गया आपके मुस्लिम धरम आप देखो किस तरह से चीजें मौनिपलेट हुई थी और ये हो गया आपके यहुदियोंगा तो तीनो धरम का मतलब इसाई धरम के जो आपके धरम इसा मर्सी इनका जनम मानते हैं यहाँ पर ठीक है विल्याम में यह भी जेरुसलम के पास है तो यहाँ पर देखो बात थी जमीन की कि यह जमीन किसको मिलनी है लेकिन बात धीरे-धीरे क्या हो गई कि यह बात हो गई आपके धार्मिक मतलब जमीन से सीधा आपके धार्मिक जो चीज है उस पे यह चीज पहुँच गई कि यहाँ पर जो है मस्जिद थी यह कहते हैं आपके फिलिस्तिन वासी कि ये मस्जिद हैं हमारे लिए बहुत जाए इंपोर्टेंट है तो ये जो जगे हैं हमारी है यहोदी बोलते हैं ये हमारी है और इसाई जो बोलते हैं ये हमारी है अब देखो अब ये जो जमीन के लड़ाई धर्म में परिवर्तन हो गई ये पहुंच गई कहा पे पहुंच गई यूएनों में पहुंच गई अब इससे पहले क्या हुआ था कि फिलिस्तीन जो जगे थी फिलिस्तीन पर जो है कपजा कर लिया था किसने आपके इसराइल इसराइल मतलब यहूदियों के देश का नाम क्या हुआ था यहूदियों के देश का नाम हुआ इस जगे पर कब्जा कर लिया था तो यूएनों में यह बात पहुंच जाती है कि यहूदी यह इस फिलिस्थीन वारी जगे किस की है इसराइलों की है कि किस की है अब देखो क्या होता है कि यूएनों बोल दिया कि 51% जो उस समय जो था वो था इसराइल के पाफ है ना 49% जो बचा हुआ था वो था फिलिस्थीन तो मतलब एक ही जगे पर दोनों इस्तिती हो गई थी दोनों देश हो गए थे बढ़िया चल रहा था हना तो बढ़िया क्या चल रहा था अब देखो 1948-49 का जो अरव इसराइल का वार होता है क्या से वार क्यों होता है अमें बताता हूं क्यों होता है UNO ने decide कि यह देखो UNO ने क्या decide कि जहां पर अभी इसराइली वसे हुए है मतलब 91% छेतर वो तो दाई दिया आपके इसराइल को और आँ बात करें फिलिस्तीन की तो फिलिस्तीन को दे दिया 49% भूमे ठीक है यह UNO ने decision कर दिया था बड़िया चल रहा था एकदम कोई दिक्कर नहीं थी लेकिन होता क्या है होता यह है कि आगे चलकर 1948 में एक युद्ध होता है उस युद्ध का नाम है अरब इसराइल वार अरब कंट्रीज ने इसराइल पर हमला कर दिया अरब कंट्रीज सारी अरब कंट्रीज ने इसराइल पर हमला कर दिया और वह हमला क्या था यह देखो आप उसमें तरकी सीरिया इराक साओधिय अरव इन सब बोला कि मुस्लिम कंट्री और मुस्लिम कंट्री जो थी तो मुस्लिम कंट्री थी फिलिस्तिन अना तो मुस्लिम कंट्रियों पर आप यहूदी कहां से आगे इसलिए इन्होंने हमला कर दिया अब हमला कर दिया, मैं रिजन तो क्या था, मैं रिजन तो यही था कि फिलिस्टीन पर जो है कबजा करना चाते थे, सारे मिल का, ठीक है, सारे मिल के कबजा करने चाते थे और इसराइल को यहुदियों को भगाना चाते थे, लेकिन, लेकिन क्या हुआ, इसराइल था बहुत सक आपके इस्राइल का कबजा था वहां आगे चलकर हम देखेंगे 2020 में 84% छेत्र पर इस्राइल का कबजा हो जाता है 51% से सीधा 84% मतलब पूरा वो जो छेत्र था जो जमीन थी वो इस्राइल के कबजे में आ जाती है यह देखो फिलिस्तीन ने क्या गिया हम बात करते हैं यह पूरा फिलिस्तीन ग्रीन कलर में दिख रहा है आपको फिलिस्तीन था ठीक है उसके बाद 1907 में जिसे मैं बता रहा था तो जहां पर जो है इज़ाई लिया गया अब यह जो ग्रीन कलर का रह गया यह रह गया फिलिस्तीन वाला दीरे दीरे देखो 1967 के दोगरान ये फिलस्तिन वाला छेतर ये वाला रे जाता है ये है आपके West Bank वाला छेतर और ये हैं आपके गाजापट्टी और 2020 में आते आते तो ये देखो West Bank के अंदर अंदर आपके देखो छिद्री तवस्ता में कर दिया किसको किसको कर दिया फिक्षिदित अवस्था में मतलब इसराइल ने इतने हम ले कर रहे है कि धिरे धिरे यह जो है जमीन इसराइल के पास आने लग गए और फिलिस्तिन वासी देखो कितने कम हो गए मतलब 15% छेतर पर ही आपके फिलिस्तिन वासी के पास बच गया इसराइल ने पूरा जो यह छेतर था अपने अंडर में ले लिया अपने कबजे में कर लिया ठीक है अब क्या होता है कि अब क्या होता है कि यह जो गाजा पट्टी है अब वरतमान में क्या है कि यह यह वाला छेतर देखो ये वाला जो छेतर है इसको हम दे देते हैं A और ये वाला जो गाजा पट्टी वाला छेतर है इसको हम दे देते हैं B नाम तो A और B ठीक है ये जो छेतर था ये था वरतमान में फिलिस्तिन के पास ठीक है फिलिस्तिन के पास था अब इसराइल भूछ ज़दा हत्यारों से सक्षम हो गया चाहा ठीक है क्योंकि इसराइल को सपोर्ट था अमेरिका का इसका सपोर्ट था अमेरिका का यूएस से क्या है क अमेरिका ने इस्राइल को सपोर्ट किया हमेशा क्योंकि यह आए क्योंकि वो अरब में इंट्रोफेर करना चाहता था अरब कंट्रीज में तो अरब कंट्रीज में कंट्रोल करने के लिए उसने इस्राइल को सपोर्ट किया मतलब इस्राइल को आगे बढ़ाया ठीक है अब आगे बढ़ा है अब इस्राइल क्या करता है इस्राइले से काम करता है जैसे मानलो फिलिस्तिन बैठा हुआ है या पर चुपचाब फिलिस्तिन गोल रहा है या जो है वो ही उसे में सबर करना पड़ेगा लेकिन जब भी इस्राइल जब भी फिलिस्तिन के अंदर कोई भी development होता है किस तरह का development मतलब जिसे मान लो कोई pull बन रहा है या कोई education के लिए क्याम होजा या फिर हम बात करें या किसी और दूसरी चीज के लिए क्याम हो रहा है अधारवु ध्हाचाब विक्षित हो रहा है तो क्या करता है इसराहिल कुछ ऐसी हरकते करता है कि इसको हो जाता है गुस्ता, इसको हो जाता है इगो हर्ट, वो जैकान शिकरे वाला डायलोग ना, कुछ भी करने था, कुछ भी करने करता सिंग्रम, पर जैकान शिकरे का इगो हर्ट नहीं करने करता, तो इसराहिल वाले जो हैं, इनको उक उक्साते हैं, तो फिर क्या होता है, उक्साने के बाद क्या होता है, यह जो है, गुसा हो जाता है, और गुसा होने के बाद यह है, चोटे-मोटे हमले करते हैं, इसराइल के उपदा, इसराइल चाता है, इसराइल तो क्या है कि इसराइल चाता है, यह हम पे हमले करें, यह हम एक हमला करें पिलिस्तिन वाला जो भचा हुए वह भी हमांरे अंडर में आजए ठीक है यहां पर जिसे जो है फिलिस्तिन वासी को बगा देंगे या मार देंगे इस तरह से यह काम वर्तमाण सम्में चल रहा है अब क्या होता है कि यह जो इसराईल पर हमले करते ना कौन करता है फिलिस्तिन वासी तो एक जो है iron dom की concept है यहाँ पर iron dom क्या होता है कि जब भी यह हमले होता है जिसे मान लो यह फिलिस्तिन की missile आई अब हवा में missile आई इसराईल का यह radar है अपने हें मिसाइल मालो यह हवा में हेतीयार छोड़ाँ चोड़े कि इस तरह इस इज्राइल को को नुकसान होता नहीं है मुकसान को होता है फिलिस्तिन ॉनी के दूर्सी चीशा कि पता चल गया कि मिसाइल ठोड़दी इस्राइल का कुछ नुक्सान हुआ नी अब इस्राइल क्या करता है ये बदला लेता है ये क्या लेता है बदला लेता है फिलिस्तिन से बदला लेकर और फिलिस्तिन के उपर मिसाल छोड़ता है और मिसाल छोड़कर ये हाल हो जाता है किसका आपके फिलिस्तिन बागी होगा अब वर्ल्ड में भी कहने को मिल जाता है UNO में भी कहने को या अपनी तथ्य रखने को इस्राइल के पास आजाते हैं कि देखो भाई सा हमने तो हमला किया नहीं हमला कर रहे हैं फिलिस्तिन वासी अब हमारी साग तो बचाएंगे हम हमारे नागरी को पर हमला कैसे होने देंग हम हमारे देश पे कैसे हमला हमने देंगे तो यह फिर चार हमले और करते हैं और फिलिस्तिन को खत्म करने की कोशिष करते हैं यह आईरें डॉम समझ गए कि हवा में जो है इन मिसाइल को मार दिया जाता है कोई से भी देश की मिसाइल अगर इस्राइल पर आती है ठीक है तो उसके बाद क्या है इस्राइल ने एक संगठन बनाया और यह संगठन बनाया था खतम करने के लिए किसको आपके फिलिस्टीन को लेकिन यह संगठन उल्टा जो है आपके इस्राइल के उपर हमला करने लगया अब यह संगठन का नाम था हमास क्या नाम था हमास वरतमान मे क्या इस्तितिवी बर्तमान यही इस्तितिवी और यह हमाज जो संगठन है वो गाजा पट्टी गाजा पट्टी किदर है मैंने आपको बताया गाजा पट्टी यह वाला छेतर है यह गाजा पट्टी तो यह गाजा पट्टी पर यह संगठन रहता है और यह संगठन में जो है इस्राइल के उपर हमले की है अब इस संगठन का नाम है हमास अब हमास वर्थमान में जो है इस्राइल के उपर हमला किया है सुन्नी मुसलमानों को एक ससस्तर संस्ता है जो फिलिस्तिन राष्टे पादिकन की मुख्य पार्टी से मिलकर बना है 1987 में मिस्र और फिलिस्तीन के मुस् pandippnahmen ने ये संगठन बनाया था 1987 में जिसका उद्देशे क्या है कि इस्राइली परशासन के इस्थान पर इस्लामिक सासन की स्थाफना करनी थी मतलब अब मैंने आपको बताया कि इस्राइल ने इस संगठन को बनाया किस तरह से बनाया है वो मैं बताता हूं कि इस्लामिक संगठन है अब इस्राइल को बनाया है आप यह सोच रहोंगे इस्राइल ने इस संगठन को बनाया मतलब इसको संगठन को बढ़ने दिया क्या दिया बढ़ने दिया कि कही ना कहीं वो इसका जो है उपयोग करना चाहता था आगे वाली politics के अंदर परंतु ये संगठन जो है इसराइल के लिए बवासीर बन गया ये एक आतंग वादी संगठन बन गया और आतंग की संगठन बनने के बाद ये जो संगठने हमले करने लग गया आपके इसराइल के उपड़ी ठीक है जो पुराने जो नेता थे वो स आतंग की संगठन है और आतंग की संगठन गोशित हो चुका है अब क्या होता है कि ये अभी वर्तमाने देंट जो हमले हुए न وہ हमास ने किये हैं कि सपर इस्राइल पर आपको ध्यान होगा अब हम बात करते ही ये सारा सिनेरियर चल रहा है हमले पे हमले हो रहे हैं सारी च जालागी तो भारत ने आतंगवादी संकठन मानाए कितको हमास को, ठीक है, ठीक है, ठीकि भारत के आप ये देखो, भारत के एक तरफ अगर ये इजराइल का साथ दे देता है, मानलो अगर खुले में इजराइल का साथ दे देता है, हैं हां, कि ये हाँ इजराइल जो है सही क वो भी तो आपके कश्मीर पाकिस्तान ने occupied कर रखा है तो वेस्विक पटल पर ये वाला सवाल खड़ा हो जाएगा कि फिर जम्मु कश्मीर में पाकिस्तान ने जो कपजा कर रखा है वो भी सही है ठीक है तो इसलिए भारत जो है इसका प्रस्ता ये निकाला है कि संगतन को खतम करने को लिए तत्पर रहेगा तो ये भारत ने ये निके परकारेण एपर्टेक्स रूप से एक तरह से इसराइल का तो साथ दे दिया ठीक है इसराइल का साथ क्यों दिया उसके बारे में हम आगे चलेंगे ठीक है तो गाजा प्ट्टी से जो आतंगवादी संगटन इस्राइल के ओपर हमला कर रहा है तो वो हेवानियत से कम नहीं है तो ये इस news में यही है कि PM Modi ने कहा है कि आतंगवाद के खिलाफ इस्राइल के साथ मजबूती से भारत खड़ा रहेगा आतंगवाद के खिलाफ देखो क्या लिखाब आतंगवाद के इस्राइल का साथ क्यों नहीं देगा इस्राइल का साथ देना पड़ेगा क्यों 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 भारत जो है इस्राइल के साथ साथ खड़ा हुआ है रीजन यह है क्यों क्यों कि भारत इस्राइल से हतियार खरीदता है आयात निर्यात होते है आतियार के ठीक है विशुमंच पे साथ खड़ा रहता है इसराइल हमेशा पाकिस्तान का जो है सपोर्ट नहीं करता चम्मु कश्मीर के मुद्धे पाकिस्तान का सपोर्ट नहीं करता इंडिया का सपोर्ट करता है है ना अब भारत जो कहता है ना इस पर सब्दों में इसराइल और फिलिस्तिन की बात करते हैं एक बात तो होगी कि आतंगवादी संगठन में तो हम बात करते हैं तो भारत इसराइल का साथ देता है दूसरी हम बात करें कि भारत जो फिलिस्तिन और इसराइल का जो विवाद ह तो भारत कहता है कि दुई राष्ट कि आप इस जमीन पर जो पूरी जो जमीन है उस पर पूरी जो जमीन है ना ये वाली उस पर जो फिलिस्तीन भी रहे और इस्राइल भी रहे तो मतलब भारत ने इस्राइल का भी सपोर्ट कर दिया और फिलिस्तीन का भी सपोर्ट कर दिया तो भारत की ये नीती रही है कि वो तर्ट निर्पेक्स रहता है ठीक है तो भारत का इस्टेंड किलियर है कि आतंगवाद की बात है तो आतंगवाद की तो भारत खिलाफ रहेगा पर तो जब बात इज्रायर और फिलिस्तिन की हो तो वो कहता है कि दोनों राष्ट जो है आरा क्या होने वाला है इस जगे पर फिक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अभी लिगे इतना ही धन्यवाद चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों के साथे वीडियो को शेर कर देना वीडियो पसन आए तो लाइक कर देना और बैल आइकन को जरूर दबा देना ठी ठीक है मिलते हैं नेक्ट वीडियो में धन्य वार्ट